स्वागत है आपका weekly current affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। कंचनजंगा एक्सप्रेस ट्रेन हादसा किस राज्य में हुआ? A Bihar, B Sikkim, C Paschim Bengal, D Jharkhand. Answer C Paschim Bengal. Explanation. Paschim Bengal के न्यू जलपाईगुड़ी स्टेशन से लगभग सात किलोमीटर दूर रंगापानी स्टेशन के पास एक मालगाड़ी के पीछे से टकराने के कारण अगरतला से आ रही तेरह हजार एक सौ चौहत्तर कंचनजंगा एक्सप्रेस के तीन डिब्बे पटरी से उतर गए। इसमें कम से कम पंद्रह यात्री मारे गए और साठ अन्य घायल हो गए। रेलवे ने मरने वालों के परिजनों को दस लाख रुपए, गंभीर रूप से घायलों को दो दशमलव पाँच लाख रुपए और मामूली रूप से घायलों को पचास हजार रुपये की सहायता देने की घोषणा की है। अगला प्रश्न।
ग्लोबल पीस इंडेक्स विश्व शांति सूचकांक दो हज़ार चौबीस में कौन सा देश शीर्ष पर है? A Iceland, B Denmark, C New Zealand, D Ireland. Answer A Iceland. Explanation. Institute for Economics and Peace I E P द्वारा प्रकाशित global peace index G P I दो हज़ार चौबीस में आइसलैंड विश्व एक सौ तिरसठ देशों में सबसे शांतिपूर्ण देश बनकर शीर्ष पर रहा है। भारत एक सौ सोलहवें स्थान पर है। दो हज़ार आठ में सूचकांक शुरू होने के बाद से आइसलैंड लगातार सत्रह वर्षों से शीर्ष पर बना हुआ है। आइसलैंड के पास कोई स्थायी सेना, वायुसेना, नौसेना नहीं है, जिसके कारण उसकी शांति की रेटिंग बहुत ऊंची है। अगला प्रश्न।
दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल पर भारतीय रेलवे ने पहला ट्रायल रन पूरा किया, ये किस नदी पर है? A Sutlej, B Jhelum, C Sindhu, D Chenab. Answer D Chenab. Explanation. केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने घोषणा की कि संगलदान रियासी ट्रेन का पहला ट्रायल रन पूरा हो गया है, जो दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल चिनाब को पार करने का एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। ये पुल जम्मू और कश्मीर क्षेत्र में चिनाब नदी के ऊपर तीन सौ उनसठ मीटर लगभग एक सौ नौ फीट ऊपर बनाया गया था और एफिल टॉवर से लगभग पैंतीस मीटर ऊंचा है। अगला प्रश्न। गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य हाल ही में चर्चा में रहा, ये किस राज्य में स्थित है? A Punjab, B Rajasthan, C Madhya Pradesh, D Bihar. Answer C Madhya Pradesh. Explanation. Madhya Pradesh सरकार ने हाल ही में गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य में चीतों को रखने की तैयारी कर ली है, जो भारत में कुनो राष्ट्रीय उद्यान के एन पी के बाद चीतों का दूसरा घर होगा। बता दें कि सत्रह सितंबर दो हज़ार बाईस को एम पी के श्योपुर जिले में के एन पी में आठ नामीबियाई चीतों को बाड़ों में छोड़ा गया था। बाद में दक्षिण अफ्रीका से बारह और चीतों को लाया गया। गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य को साल उन्नीस सौ चौहत्तर में अधिसूचित किया गया था, जो राजस्थान की सीमा पर स्थित है। अगला प्रश्न। वार्षिक मुस्लिम तीर्थयात्रा हज कहाँ होती है? A Cairo, B Mecca, C Medina, D Jerusalem. Answer B Mecca. Explanation. दुनिया की सबसे बड़ी धार्मिक सभाओं में से एक वार्षिक हज यात्रा आधिकारिक तौर पर शुक्रवार चौदह जून दो हज़ार चौबीस को सऊदी अरब में शुरू हुई।
बीस लाख मुस्लिम तीर्थयात्री अपनी आध्यात्मिक यात्रा पर निकल पड़े। मुस्लिम श्रद्धालु सऊदी अरब के पवित्र शहर मक्का में ग्रैंड मस्जिद में इस्लाम के सबसे पवित्र तीर्थस्थल काबा के चारों ओर घूमते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया? ए. तक्षशिला विश्वविद्यालय, बी. ओदंतपुरी विश्वविद्यालय, सी. नालंदा विश्वविद्यालय, डी. विक्रमशिला विश्वविद्यालय। आंसर सी. नालंदा विश्वविद्यालय। एक्सप्लेनेशन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्नीस जून को नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया। ये कैंपस प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के खंडहरों से करीब बीस किलोमीटर दूर स्थित है। इसे खिलजी वंश के आक्रमणकारियों ने करीब आठ सौ साल पहले जला दिया था। नए परिसर का निर्माण कार्य साल दो हज़ार सत्रह से प्रारंभ किया गया और उन्नीस जून दो हज़ार चौबीस को इसका उद्घाटन हुआ। करीब चार सौ पचपन एकड़ के दायरे में फैला ये कैंपस विश्व का सबसे बड़ा नेट जीरो ग्रीन कैंपस माना जाता है। इसकी इमारतें कुछ इस तकनीक से बनाई गई हैं जो गर्मी में ठंडी और ठंड के दिनों में गर्म बनी रहती हैं। नालंदा यूनिवर्सिटी की दो एकेडमिक बिल्डिंग्स हैं। इनमें चालीस क्लासरूम्स बनाए गए हैं और तीन सौ सीटों वाला एक एक भव्य ऑडिटोरियम बनाया गया है। अगला प्रश्न।
पहले बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति की मेजबानी कौन सा देश करेगा? A Bangladesh, B Sri Lanka, C Nepal, D Bharat. Answer D Bharat. Explanation. भारतीय वायुसेना के पहले बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति दो हज़ार चौबीस का आयोजन अगस्त में किया जाएगा। इसमें पर्यवेक्षकों के रूप में शामिल कुछ अन्य देशों के अलावा दस देशों की भागीदारी देखने की संभावना है। यह अभ्यास अब दो चरणों में आयोजित होगा। पहला अगस्त के पहले दो सप्ताह में दक्षिणी भारत में होगा और दूसरा अगस्त के अंत से सितंबर के मध्य तक पश्चिमी क्षेत्र में आयोजित किया जाएगा। अगला प्रश्न।
हाल ही में जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक दो हज़ार चौबीस में भारत की रैंक क्या है? A one hundred fifty six, B one hundred sixty six, C one hundred seventy six, D one hundred eighty six. Answer C एक सौ छिहत्तर। एक्सप्लेनेशन। हाल ही में साल दो हज़ार चौबीस का पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक environmental performance index A P जारी किया गया। इसमें भारत की नवीनतम रैंकिंग एक सौ अस्सी देशों में से एक सौ छिहत्तरवीं है। भारत इस बार अपनी पिछली रैंकिंग के मुकाबले मामूली सुधार कर पाया है। इस रैंकिंग को येल और कोलंबिया विश्वविद्यालयों द्वारा तैयार किया गया, जो वायु गुणवत्ता, जैव विविधता और ग्रीनहाउस गैस उत्सर्जन जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों के प्रदर्शन पर आधारित है। अगला प्रश्न। हाल ही में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने किस सेवा का उद्घाटन किया? ए पी एम श्री पर्यटन हवाई सेवा, बी एम पी एक्सप्रेस ट्रेन सेवा, सी एम पी रिवर क्रूज सेवा, डी पी एम राज्य बस सेवा। आंसर ए पी एम श्री पर्यटन हवाई सेवा। एक्सप्लेनेशन। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के नेतृत्व वाली भाजपा सरकार ने अपने कार्यकाल के एक सौ अस्सी दिन पूरे कर लिए हैं।
इस मौके पर मुख्यमंत्री ने भोपाल से पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा का शुभारंभ किया। पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा के तहत प्रदेश के आठ शहरों भोपाल, इंदौर, जबलपुर, रीवा, उज्जैन, ग्वालियर, सिंगरौली और खजुराहो को हवाई सेवा के माध्यम से जोड़ा जा रहा है। मुख्यमंत्री ने नई सेवा के टिकट बुकिंग काउंटर का उद्घाटन किया और यात्रियों को बोर्डिंग पास भी प्रदान किए। यह मध्य प्रदेश सरकार का धार्मिक पर्यटन एवं स्वास्थ्य और जन कल्याण की दिशा में ऐतिहासिक कदम है। अगला प्रश्न।
टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार चौबीस में एक मैच में चारों ओवर मेडन फेंकने वाले पहले गेंदबाज कौन है? A Shaheen Shah Afridi, B Lockie Ferguson, C Jasprit Bumrah, D Trent Boult. Answer B Lockie Ferguson. Explanation: Lockie Ferguson ने टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार चौबीस में त्रिनिदाद में पापुआ न्यू गिनी के खिलाफ खेले गए आखिरी लीग मैच में एक शानदार रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। न्यूजीलैंड ने यह मैच सात विकेट से जीता और लॉकी को प्लेयर ऑफ the match चुना गया। लॉकी फर्ग्यूसन ने टी ट्वेंटी विश्व कप मैच में किसी गेंदबाज द्वारा फेंके गए सर्वाधिक मेडन ओवर चार का रिकॉर्ड बनाया है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस दो हज़ार चौबीस का थीम क्या है? ए स्वयं और समाज के लिए योग, बी समाज के लिए योग, सी करे योग रहे निरोग, डी योग में युवा योगदान। आंसर ए स्वयं और समाज के लिए योग। एक्सप्लेनेशन: अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रतिवर्ष इक्कीस जून को मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस योग के विशेष अवसर पर होने वाले योग आयोजनों और गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए एक विशिष्ट थीम अपनाया जाता है। साल दो हज़ार चौबीस का थीम स्वयं और समाज के लिए योग, yoga for self and society है। अगला प्रश्न, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में किन फसलों के लिए एम एस पी में वृद्धि की है? ए रबी, बी खरीफ, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर बी खरीफ। एक्सप्लेनेशन: सरकार ने खरीफ सीजन दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए चौदह फसलों के एम एस पी को मंजूरी दी है। धान, कपास, बाजरा, दलहन और तिलहन के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में उल्लेखनीय वृद्धि होने से किसानों को लाभ होगा। धान का नया एम एस पी दो हज़ार तीन सौ रुपये किया गया है, जो पिछली एम एस पी से एक सौ सत्रह रुपये अधिक है। कपास का नया एम एस पी सात हज़ार एक सौ इक्कीस और एक दूसरी किस्म के लिए सात हज़ार पाँच सौ इक्कीस रुपये पर मंजूरी दी है, जो पिछली एम एस पी से पाँच सौ एक रुपये ज़्यादा है। अगला प्रश्न, दक्षिण पूर्व एशिया में कौन सा देश समलैंगिक विवाह को मान्यता देने वाला पहला देश बनने वाला है? A Malaysia, B Philippines, C Thailand, D Vietnam. Answer C Thailand. Explanation: Thailand दक्षिण पूर्व एशिया का पहला राष्ट्र बनेगा जिसने समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता दी है। राज्य के सीनेट ने अठारह जून को विवाह समानता बिल को मंजूरी दी, जिसके बाद समर्थकों ने इसे L G B T Q जोड़ अधिकारों के लिए एक ऐतिहासिक कदम कहा।
अभी थाईलैंड के राजा की औपचारिक मंजूरी लेनी होगी, इसके बाद इसे लागू किया जाएगा। ताइवान द्वारा दो हज़ार उन्नीस और नेपाल में दो हज़ार तेईस में समलैंगिक विवाह को वैध बनाने के बाद विवाह समानता की अनुमति देने वाला थाईलैंड एशिया में तीसरा देश बन जाएगा। अगला प्रश्न, फिनलैंड में World Athletics Continental Gold Tour में पुरुषों की भाला फेंक में स्वर्ण पदक किसने जीता? A Oliver Helander, B Toni Keränen, C Thomas Röhler, D Neeraj Chopra. Answer D Neeraj Chopra. Explanation: Olympic और विश्व चैंपियन नीरज चोपड़ा ने अठारह जून दो हज़ार चौबीस को फिनलैंड के तुर्कू में पावो नूरमी स्टेडियम में विश्व एथलेटिक्स कॉन्टिनेंटल गोल्ड टूर में पुरुषों की भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता। उन्होंने कल रात पिचासी दशमलव नौ सात मीटर के सर्वश्रेष्ठ प्रयास के साथ आठ पुरुषों के बीच शीर्ष स्थान हासिल किया। फिनलैंड के टोनी केरानन ने रजत जबकि उनके हमवतन ओलिवर हेलेंडर ने कांस्य पदक जीता। अगला प्रश्न, नए आपराधिक कानून भारतीय न्याय संहिता, भारतीय सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम कब लागू होंगे? ए एक जनवरी दो हज़ार चौबीस, बी एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस, सी एक जुलाई दो हज़ार चौबीस, डी एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस। आंसर सी एक जुलाई दो हज़ार चौबीस। एक्सप्लेनेशन: नए आपराधिक कानून भारतीय न्याय संहिता, भारतीय सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम एक जुलाई दो हज़ार चौबीस को लागू होंगे। नए आपराधिक कानूनों द्वारा I P C, C R P C और भारतीय साक्ष्य अधिनियम को प्रतिस्थापित किया जा रहा है। हाल ही में लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर किसे नियुक्त किया गया है? A Bhartrihari Mahtab, B Ramnath Kovind, C Rajnath Singh, D Om Birla. Answer A Bhartrihari Mahtab. Explanation: राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भाजपा सांसद भर्तृहरि महताब को अठारहवीं लोकसभा के लिए प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया है। केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री किरेन रिजिजू ने इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि लोकसभा के अध्यक्ष के चुनाव तक महताब अध्यक्ष के कर्तव्यों का निर्वहन करेंगे। अगला प्रश्न।
ब्रिक्स गेम्स दो हज़ार चौबीस का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? ए दक्षिण अफ्रीका, बी रूस, सी भारत, डी चीन। आंसर बी रूस। एक्सप्लेनेशन: ब्रिक्स खेलों का आयोजन रूस के कजान में बारह जून से किया जा रहा है। इन खेलों में भारतीय महिला और पुरुष टेनिस टीम ने कांस्य पदक जीता है। यह एक अंतर्राष्ट्रीय बहुखेल प्रतियोगिता है जिसमें आर्थिक संघ ब्रिक्स से जुड़े देश भाग लेते हैं। अगला प्रश्न।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वधावन बंदरगाह को मंजूरी दे दी, ये किस राज्य में बनाया जाएगा? A Orissa, B Tamil Nadu, C Maharashtra, D Gujarat. Answer C Maharashtra.
एक्सप्लेनेशन। पीएम मोदी के नेतृत्व वाले केंद्रीय मंत्रिमंडल ने महाराष्ट्र में छिहत्तर हजार दो सौ बीस करोड़ रुपए की वधावन बंदरगाह वाधवन पोर्ट परियोजना को मंजूरी दे दी। ये भारत के सबसे बड़े पोर्ट प्रोजेक्ट में से एक है। यह आगामी भारत मध्य पूर्व यूरोप कॉरिडोर I M E C और अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन कॉरिडोर I N S T C के लिए प्रवेश द्वार बंदरगाह के रूप में कार्य कर सकता है। वधावन बंदरगाह एक ग्रीनफील्ड पोर्ट होगा। अगला प्रश्न।
टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में दूसरे सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? A Adil Rashid, B Axar Patel, C Adam Zampa, D Sandeep Lamichhane. Answer D Sandeep Lamichhane. Explanation. Nepal के spinner Sandeep Lamichhane T twenty international में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले दुनिया के दूसरे गेंदबाज बन गए हैं। संदीप ने चौवन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में अपने सौ विकेट पूरे किए। उन्होंने आई सी सी टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार चौबीस में बांग्लादेश के खिलाफ खेले गए एक मैच में यह उपलब्धि हासिल की। सबसे तेज सौ विकेट लेने का रिकॉर्ड अफगानिस्तान के राशिद खान के नाम है, जिन्होंने तिरपन मैच में अपने सौ विकेट पूरे किए थे। अगला प्रश्न, विदेश मंत्रालय ने किस बैंक के साथ ही माइग्रेट के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? A S B I, B P N B, C Yes Bank, D H D F C Bank. Answer A S B I. Explanation. हाल ही में विदेश मंत्रालय और एस बी आई ने ई माइग्रेट पोर्टल के उपयोगकर्ताओं को अपने भुगतान गेटवे एस बी पे के माध्यम से बैंक की एक अतिरिक्त डिजिटल भुगतान सेवा प्रदान करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। ई माइग्रेट पोर्टल को साल दो हज़ार चौदह में लॉन्च किया गया था। इस इंटीग्रेशन का मकसद भारतीय प्रवासी श्रमिकों, भर्ती एजेंटों और पोर्टल के अन्य यूजर्स के लिए एक अतिरिक्त डिजिटल पेमेंट सर्विस प्रदान करना है।